Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. RPSC ने एक प्रेस नोट जारी किया है कल की डेट में, आप सभी को पता लग ही चुका होगा कि 2nd Grade का ग्रुप ए ग्रुप बी सामान्य ज्ञान का पेपर जो है वह आप लोगों का निरस्त हो चुका है। तो जहाँ पर बच्चे result का वेट कर रहे थे, क्योंकि अगर इनको निरस्त करना था तो समय पर करते, इतना ज़्यादा जो है इंतज़ार कराने के बाद आप जो है वो परीक्षा को निरस्त कर रहे हैं, पता नहीं क्या सोचकर जो है वो आप ये काम करते हैं। बहुत ही जो है लापरवाही के साथ जो है इनका काम होता है। जिस तरीके से reet में ही देख लीजिए, फर्स्ट, अ, जो लेवल 1 है, reet लेवल 1, तो इसमें भी जो है एक क्वेश्चन की वजह से कई बच्चे जो हैं वो बाहर हो गए। तो इतनी बड़ी लापरवाही, इनके ऊपर जो इतनी जिम्मेदारी होती है, तो ये लोग इतनी बड़ी लापरवाही करते हैं। वहीं 2nd Grade का जो जीके का पेपर है, यदि इनको निरस्त करना ही था तो पता तो पहले भी चल चुका था, इनको तभी निरस्त कर देना चाहिए था, ताकि बच्चे जो हैं जिनको आगे जो रास्ता नहीं दिख रहा था उन्हें रास्ता दिखाई देता। यहाँ पर बच्चों को बीच में जो है वो अटका के रखा गया कि जो है शायद हो सकता है result आ जाए, ठीक है, तो बच्चे जो है ये result का वेट कर रहे थे, पता लगा उनको कि परीक्षा ही निरस्त हो गई। तो जो, अ, यहाँ पर भी दो तरीके के स्टूडेंट थे, एक तो चाहते थे कि निरस्त हो क्योंकि बहुत धांधली पाई गई है, और वो भी बच्चे चाहते थे निरस्त हो जिनका पेपर जो है वो अच्छा नहीं हुआ। केवल वही बच्चे जो हैं वो मना कर रहे थे कि निरस्त नहीं होना चाहिए, जिन्होंने मेहनत की, जिनके अच्छे मार्क्स भी बन रहे, ठीक है, वो नहीं चाहते थे। अब देखिए दोनों तरीके के जो बच्चे हैं, पैसा तो दोनों ने ही खर्च किया है, ठीक है, और परेशानी भी काफ़ी उठाई है बच्चों ने, पूरे परिवार ही ने ही उठाई है। अब इसकी जो भरपाई है वो कौन करेगा, कौन जो है इनको जवाब देगा? तो यहाँ पर उत्तर जो है वो बिल्कुल कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। यहाँ पर अब जो आगे क्या हो सकता है, क्योंकि परीक्षा तो निरस्त हो गई, ठीक है, क्योंकि जितनी जल्दी सच्चाई को अगर हम मान लें तो उतना हमारे लिए ही जो है वो अच्छा रहता है। तो परीक्षा तो निरस्त हो गई है, अब जो है वो नेक्स्ट क्या है कि 30 जुलाई को जो है वो आपका exam दोबारा से लिया जाएगा। तो अब जो है हम इस बारे में क्या कर सकते हैं वो हमें करना चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट जो है वह केवल पढ़ सकता है, केवल पढ़ सकता है। अगर वह राजनीति में चला जाए तो वह पढ़ाई भी नहीं कर पाएगा। सभी लोग अपने अपने जो है अलग-अलग जो है वो तर्क देंगे, ठीक है। तो वहाँ पर जो है वो आप लोग यदि पढ़ जाते हैं तो आप जो है आपकी दिशा ही अलग हो जाएगी। यहाँ पर कुछ भी नहीं किया जा सकता। अगर कुछ किया जा सकता तो मैंने आपको जब पहले वीडियो बनाया था कि परीक्षा जो है वो निरस्त होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, तो मैक्सिमम बच्चों ने यही कहा था कि परीक्षा जो है बिल्कुल निरस्त होनी चाहिए। कुछ बच्चे थे जिनके मार्क्स अच्छे बन रहे थे, उन बच्चों ने कहा कि परीक्षा निरस्त नहीं होनी चाहिए, वहाँ उनका भी कहना सही था। मतलब दोनों तरीके से बच्चों का ही जो है वो अहित हुआ है।
अब हम क्या कर सकते हैं ये आपको सोचना है। तीस जुलाई को पेपर है, समय भी कम है, क्योंकि बीच में इतना गैप हो चुका है कि बच्चे जो हैं वो भूल चुके हैं syllabus में हमने क्या-क्या जो है वो पढ़ा था। तो जो syllabus है, हम syllabus को जो है वो दोबारा से एक बार नज़र डालते हैं और वहाँ पर हम केवल यही चीज़ जो है वो देखेंगे कौन-कौन सी चीज़ें जो है वो हमारी वीक रही हैं exam टाइम में, उस पर जो है वो फोकस करें और बाकी सभी का जो है वो रिवीजन स्टार्ट कर दें। तो ये जो है वो RPSC का जो है syllabus है आप लोगों का पेपर वन जीके का। तो जहाँ पर मैं आप लोगों को यूट्यूब चैनल पर जो है वो बिल्कुल फ्री में आप लोगों को 2nd Grade का जीके का पार्ट ही करवा रही हूँ। जो भी बच्चे जुड़ना चाहते हैं जुड़िए, क्योंकि बिल्कुल फ्री चल रहा है, कोई भी आपसे जो है वो अमाउंट नहीं लिया जाएगा। जिन बच्चों ने पहले कोर्स लिया था वो भी यहाँ पर फ्री में जो है वो पढ़ेंगे, किसी को कुछ भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पहले से ही बच्चे जो हैं वो खर्च कर चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं, मैं सिर्फ इतना ही कर सकती हूँ कि आप लोग जो है वो चैनल से जुड़िए, अपनी जो भी चीज़ें हैं उनको रिवाइज़ करिए, जो पहले आपको आती हैं उनको आप साइड में कर दें, जो नहीं आती हैं उन पर आप फोकस करें। समय एक महीने के लगभग ही है आप लोगों के पास, तो ऐसे में जो है इतने बड़े syllabus को जो है वो एक एक जो है वो चीज़ों को दोबारा से आप करेंगे, फिर रिवीजन करेंगे, काफ़ी टाइम लग जाता है। आपको क्या करना है, जो चीज़ें आती हैं उनको जो है वो आप रिवीजन के लिए रखें और जो नहीं आती हैं उन पर आप फोकस करें। यहाँ पर जो है दोबारा से बच्चे जो है, कई बच्चे जो है भूल भी गए होंगे कि हमने जो है वो क्या पढ़ा था। Syllabus पर अगर हम नज़र डालें तो यहाँ सबसे पहले जो है वो आपकी राजस्थान की जो है ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कल्चरल, ठीक है, जनरल नॉलेज ऑफ राजस्थान, ये आपको जो है वो आपने पढ़ा था। और चैनल पर जो है वो मैं आप लोगों को करवा रही हूँ, हिस्ट्री करवा रही हूँ, जिसमें आप लोगों को राजस्थान की कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर, बैराठ ये हो चुका है। आप दोबारा से वीडियो देख लेना। और यहाँ पर गुर्जर प्रतिहार, चौहान आपके चल रहे हैं, ठीक है। मुझे भी नहीं पता था कि ये जो है वो बिल्कुल इस टाइम जो है वो आकर निरस्त होगी। ऐसा लग रहा था कि अगर निरस्त करना होता तो ये पहले ही कर देते, अब शायद ये result आउट कर देंगे, ठीक है, क्योंकि आंसर की जिस तरीके से संस्कृत डिपार्टमेंट की निकाल रहे थे 2nd Grade की, तो हो सकता है कि ये भी निकालते, लेकिन यहाँ पर तो इन्होंने जो है वो एक जो है वो प्रेस नोट जारी कर दिया कि परीक्षा जो है वो निरस्त हो गई। अब इसके आगे क्या करना है, syllabus को आपको दोबारा देखना है, दोबारा से जो है वो रिवीजन स्टार्ट कर देनी है। ये सब कुछ आप जो है वो पढ़ चुके हो, तो हिस्ट्री जो है वो फटाफट से जो है वो आप उठा लें, क्योंकि राजस्थान का जीके सबसे ज़्यादा जो पार्ट है आपके जीके में राजस्थान का जीके ही आता है, ठीक है। उसके बाद जो है सबसे पहले हिस्ट्री को आप निपटाएँ, उसके बाद ज्योग्राफी को जो है वो करें कंप्लीट, फिर उसके बाद जो है वो पॉलिटी करें। पॉलिटी में जो है वो आप वही पढ़ लें, आप संसद का जो है वो पूरा पार्ट पढ़ लें, जिसमें आपके सभी आ जाएगा, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, ठीक है। और उसके बाद जो है राजस्थान के संदर्भ में जो है वो विधानसभा, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, RPSC, ठीक है, चीफ सेक्रेटरी स्टेट और उसके बाद चीफ मिनिस्टर कैबिनेट, ये सब कुछ जो है वो आपको पढ़ना होगा। पंचायती राज आपको पढ़ना होगा। करंट अफेयर जो है ये आप जो हैं, अब आप करंट अफेयर के लिए भी कोई भी यूट्यूब पर चैनल चल रहा, चैनल जो है वो राजस्थान का जो करंट अफेयर पढ़ा रहा हो वहाँ पर आप जो है वो फोकस कर लें, ठीक है, क्योंकि इतने कम समय में अगर आप डेली एक घंटा राजस्थान के करंट अफेयर को देते हैं तो इतना काफ़ी होगा। बाकी आपके पास नोट्स पहले से ही हैं और जिन बच्चों ने नोट्स नहीं बनाए हैं चैनल से जुड़ें। मैं भी जो है वो कोशिश करूँगी कि एक महीने में जो है वो आपका कवर हो जाए, ठीक है। अब एक महीने में सारा syllabus तो कवर नहीं होता है, यह सच्चाई तो आप भी जानते हो, लेकिन आप लोगों को रिवीजन करनी है। नोट्स आपके पास पहले से ही पड़े हुए हैं, जो भी आप रिवीजन करना चाहते हैं चैनल से करें, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाकर देखें, पिछले वीडियोस भी देखें। और उसके बाद जो है वो आपको वर्ल्ड और इंडिया का जो जीके है वह भी आपका कंप्लीट है, इसमें इकोनॉमी कंप्लीट है। ये सब कुछ जो है वो मैंने आप लोगों को कोर्स में करवा दिया था। अब आप लोग अपने नोट्स को दोबारा से देखना स्टार्ट कर दें, ठीक है। साइकोलॉजी जो है वो मैं आप लोगों को चैनल पर करवा रही हूँ। राजस्थान का जीके जो है हिस्ट्री चल ही रही है, तो इनको तो विशेष तौर पर आपको ध्यान देना ही है। बिल्कुल यहीं से प्रश्न जो है वो आपके exam में आए थे, ठीक है ना। तो एजुकेशन साइकोलॉजी जो है यहाँ पर सबसे पहले जो है वो बाल विकास जो है वो आपका चल रहा है, और उसके बाद यहाँ से एजुकेशन साइकोलॉजी से जो है यह भी मैं स्टार्ट कर दूंगी फटाफट से। तो आप देख लें, 200 मार्क्स का जो है वो आपका क्वेश्चन पेपर दो घंटे का था, 100 क्वेश्चन थे, हर क्वेश्चन दो मार्क्स का है। Geography, history, culture, general knowledge of Rajasthan है इसमें, करंट अफेयर राजस्थान, इसके लिए मैंने आपको बता दिया है कि करंट अफेयर राजस्थान जो है वो आप लोग किसी भी यूट्यूब चैनल से जुड़कर जो है उसमें एक घंटा रोज़ पढ़ें, ठीक है। साइकोलॉजी जो है वो मैक्सिमम आप लोगों की तैयार ही है, चैनल पर आप लोग रिवीजन कर लें। जी के वर्ल्ड और इंडिया ये सबको जो है वो चैनल पर धीरे धीरे होगा, लेकिन आप खुद ही सोचिए कि एक महीने में इतना बड़ा syllabus जो है वो बिल्कुल करवाना इतना आसान नहीं होता है। पिछले वीडियोस जो हैं वो प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं, उनको भी आप देखें। आप लोगों के exam में जो है वो नेगेटिव मार्किंग है। यहाँ पर आप लोगों ने exam दिया था तो कुछ ना कुछ कमी जो है वो exam में आप लोगों की जो रही है, इस पर आप लोगों को सबसे ज़्यादा फोकस करना होगा। सबसे बड़ी बात तो बच्चों की नेगेटिव मार्किंग की है कि वो सोचते हैं कि शायद मेरा ये आंसर जो है वो सही हो जाए, इस वजह से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो अटैम्प्ट करते हैं exam में। तो आपको जो है वो उतने ही क्वेश्चन करने हैं जितने आपको आंसर आते हों, ठीक है। बिल्कुल भी एक भी क्वेश्चन, क्योंकि आपको पता है एक क्वेश्चन reet लेवल वन का जो आपने देखा अभी दो दिन पहले ही जो प्रेस नोट जारी हुआ था, जिसमें कुछ बच्चों को जो है बाहर कर दिया गया दो गुना लिस्ट से, सिर्फ एक क्वेश्चन की वजह से, ठीक है। तो उस पर आप ध्यान दीजिए, एक क्वेश्चन कितने सारे बच्चों को बाहर कर दिया और कितनी ही दुखद बात है ये, क्योंकि उन बच्चों ने ऐसा जो है वो सोच लिया था कि हमारा जो है वो हो सकता है नंबर आ जाए। तो ये गलती जो है दोबारा नहीं करना है। एक क्वेश्चन भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहता है आपको एक सीट दिलाने के लिए और बाहर करने के लिए।
ठीक है, अब हम तो जो है वो कोशिश कर सकते हैं जो हमारे पास हैं, जो अदर यूट्यूब यूट्यूबर हैं वो यही कहेंगे परीक्षा जो है वो निरस्त क्यों हुई है, नहीं होनी चाहिए, अब कुछ बच्चों का नुकसान हुआ है। अब इन बातों का जो है वो कोई अर्थ नहीं रह जाता है, क्योंकि जितना भी जो है वो मीडिया में इस चीज़ को जो है वो उछालें कुछ नहीं होगा, क्योंकि जहाँ पर मैक्सिमम बच्चे जो हैं यही कह रहे थे कि जो है इस पेपर को निरस्त होना चाहिए, तो निरस्त हुआ है। धक्का तो सभी को लगा है, ऐसा नहीं है कि जो है केवल जो उनको जिनका पेपर ख़राब हुआ है वही चाहते थे। क्योंकि अगर आप खुद सोचिए कि अगर ये लोग जो हैं वो टीचर बन जाते तो आज जिस तरीके से RPSC में कभी आंसर शीट को लेकर मिस्टेक हो रही है, कभी मार्कशीट को लेकर मिस्टेक हो रही है, कभी जो है वो पेपर लीक हो रहे हैं, तो यही टीचर जो है वो आगे जब इनका जो है प्रमोशन हो जाता है तो ये लोग दोबारा से यही काम करते, यही लोग होते हैं, बाहर से कोई नहीं आता है। क्योंकि जो मेहनत करके पास नहीं हुआ है तो वो यही करेगा, कभी तो पेपर को आउट करवाएगा, ठीक है, कभी जो है वो आंसर जो क्वेश्चन पेपर हैं उसमें जो है क्वेश्चन जो है उसकी लैंग्वेज ही गलत होगी, तो ऐसे में जो है वो परीक्षा निरस्त हुई है। लेकिन परीक्षा जो है फर्स्ट ग्रेड में धांधली नहीं हुई है, इसकी क्या गारंटी है? अब जो तीस जुलाई को exam होगा क्या वो आउट होगा? अगर इसकी कोई गारंटी देगा कि आउट नहीं होगा तब भी हम माने, तो हम इस बारे में कुछ भी नहीं कह सकते हैं। मैं या आप जो है वो कुछ भी नहीं कह सकते हैं। मेरी जितनी मैक्सिमम जो समझिए पावर है तो वह मैं सबसे ज़्यादा जो है वो स्टूडेंट के हित के लिए करती हूँ। जहाँ बच्चों ने ये चाहा था कि परीक्षा निरस्त होनी चाहिए, हमारे तो जो है इतने मार्क्स नहीं बन रहे हैं, बच्चों के तो इतने ज़्यादा मार्क्स बन रहे हैं, क्योंकि कई जो है उन्होंने तो पेपर ही जो है वो पूरा का पूरे सेंटर में लीक हुआ है, तो वो सभी जो है वो उस पर आ जाएंगे, तो जितने भी मेहनती बच्चे हैं उनका नंबर तो कभी नहीं आ पाएगा। तो ऐसे में मेरा भी यही प्रयास था कि परीक्षा जो है वो निरस्त होनी चाहिए, लेकिन RPSC को दूसरी ओर ये भी सोचना चाहिए, उनको गारंटी देनी चाहिए कि exam जो है वो अब लीक नहीं होगा। दूसरा, जिन बच्चों का इतना खर्चा हुआ है उसकी भरपाई जो है कौन करेगा, ये दोनों बात भी जो है उनको ध्यान देनी होगी। एक तो समय और पैसा दोनों ही जो है वो खर्च या फिर ये समझ समझिए कि बर्बाद हुआ है, ठीक है, क्योंकि कहाँ से जो है वो पैसे जो है बच्चे कलेक्ट करके और फिर जो है वो मेहनत करते हैं, दूर दूर जो है वो exam देने जाते हैं, ठीक है, इसका जवाब जो है वो कौन देगा। तो चलिए हम जो है यही कर सकते हैं कि जो syllabus है उसको दोबारा से आप देखें पेपर वन को, और जो है आज पूरे दिन जो है वो syllabus पर जो है वो नज़र डालें, अपना syllabus जो है वो बिल्कुल अपने वॉल पे आगे चिपका लें और जो जो आपकी कमी रह गई है उस पर फोकस करें और फटाफट से जो है वो आप रिवीजन के लिए टाइम टेबल बनाएं, ठीक है। और यूट्यूब चैनल पर जो है वो 2nd grade के syllabus के अकॉर्डिंग ही मैं आप लोगों को करवा भी रही हूँ। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.